प्यारे बच्चों, Class 12th Economics का चैप्टर बाय चैप्टर महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो परीक्षा उपयोगी है आप लोगों को बता रहा हूँ। ये चैप्टर टू का तीसरा पार्ट का वीडियो है। यदि आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट के वीडियो को नहीं देखा है तो उसको आप लोग ज़रूर देख लें। उसके बाद ये थर्ड पार्ट का वीडियो है, इसके उसके आगे के महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अपने चैनल drgp82 पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बच्चों को यह वीडियो ज़रूर शेयर करें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। सबसे हिट क्वेश्चन है जो एग्जाम में आता ही आता है, मांग के नियम का विश्लेषण विस्तार में करें तथा इसकी सीमाओं का भी उल्लेख करें। अथवा क्वेश्चन घुमा के पूछता है तो लिखा होगा, मांग अनुसूची तथा उपयुक्त रेखाचित्र की सहायता से मांग के नियम की व्याख्या करें। अथवा में रहेगा क्वेश्चन, मांग के नियम को बताएँ, अन्य बातों के समान रहने पर का क्या मतलब है जिस पर यह नियम आधारित है। अथवा वस्तु की मांग को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से हैं, अथवा मांग के निर्धारक तत्व को बताएँ, अथवा मांग के नियम की व्याख्या करें और इसके अपवादों को लिखें, या फिर मांग के नियम की अवधारणा को बताएँ। तो इतना तरीका से पूछेगा, जो पार्ट का आपको क्वेश्चन रहेगा उसी पार्ट का आप आंसर दीजिएगा। इसका आंसर है कि मांग का नियम क्या है। तो किसी भी वस्तु का जब मूल्य बढ़ता है तो उसका मांग क्या होता है, घट जाता है, और जब मूल्य घटता है तो मांग बढ़ता है। मतलब मूल्य और मांग के बीच क्या होता है, विपरीत संबंध होता है। तो इसी को हम लोग कहते हैं मांग का नियम। मांग का नियम मूल्य तथा मांग के बीच के विपरीत संबंध को व्यक्त करता है। मार्शल के शब्दों में मांगी गई मात्रा मूल्य में कमी के साथ बढ़ती है तथा मूल्य में वृद्धि के साथ घटती है। फिर है, किसी दिए हुए समय में भिन्न भिन्न मूल्यों पर किसी वस्तु की जितनी मांग की जाती है उसकी एक अनुसूची तैयार करते करे तो उसे ही मांग की तालिका या मांग अनुसूची कहेंगे। जैसे जब कीमत है मेरा आठ, मांग मात्रा कितना है दो। जब कीमत आठ से घटकर छः हो गया तो मांग मात्रा दो से बढ़कर तीन हो गया। फिर चार होने पर चार हो गया, फिर और घटने पर मात्रा और बढ़ गया। तो जैसे जैसे कीमत घट रहा है वैसे वैसे मांग मात्रा बढ़ रहा। और अगर इधर से चले दो से चार हुआ है तो मांग मात्रा क्या हो जाएगा, पाँच से घटकर चार हो जाएगा। मतलब मांग और मूल्य के बीच विपरीत संबंध होता है। तो इस तालिका को हम लोग मांग अनुसूची कहेंगे। अगर यदि हम चित्र से इसको दिखाएँगे तो हम लोग को मांग वक्र प्राप्त होगा। जैसे देख सकते हैं इधर एक्स अक्ष पर मात्रा को लिया गया है और वाई अक्ष पर कीमत को लिया गया है। कीमत मेरा कहाँ तक है तो दो से लेकर आठ तक, तो यहाँ दो से लेकर आठ तक गए और मात्रा है मेरा पाँच तक। तो जब कीमत आठ तो मात्रा कितना? दो। तो यहाँ आठ है इसके सामने और यहाँ है आपका दो। ठीक, यहाँ पर बिंदु लगा देंगे। फिर छः पर तीन, तो छः है यहाँ, यहाँ बिंदु लगाएंगे और मात्रा कितना है? तीन, तो यहाँ पर बिंदु लगाएंगे। इसी तरह सब बिंदु को मिलाएंगे तो हमको डी डी वक्र प्राप्त होगा, जिसको लोग मांग की रेखा कहते हैं। तो चित्र से स्पष्ट है कि एक्स अक्ष पर वस्तु एक्स के लिए मांग मात्रा तथा वाई अक्ष पर एक्स वस्तु के मूल्य को दर्शाया गया है। मूल्य घटने से मात्रा बढ़ती जाती है, इसलिए डी डी मांग की रेखा ऊपर से नीचे दाहिनी ओर गिरती है। अब है मांग के नियम की मान्यताएं, या फिर इसको हम लोग कह सकते हैं क्वेश्चन में दिया रहेगा अन्य बातों के समान रहने पर क्या मतलब होता है। तो ये मान्यताएं को ही हम लोग अन्य बातों के समान रहने पर कहते हैं। तो क्या-क्या इसका मान्यता है? अन्य बातें समान रहे इस वाक्यांश का अर्थ कुछ मान्यताओं से है जिस पर यह नियम आधारित है। पहला इसका मान्यता है कि उपभोक्ता की आय स्थिर रहनी चाहिए, मतलब जो उसका इनकम है वो बदलते नहीं रहना चाहिए, नहीं तो ये नियम काम नहीं करेगा। दूसरा है उपभोक्ता की रुचि, आदत तथा फैशन में परिवर्तन नहीं आना चाहिए। तीसरा है प्रतिस्थापन की वस्तु का उत्पादन नहीं होना चाहिए। प्रतिस्थापन की वस्तु क्या होता है? जैसे लाइफ बॉय साबुन और ब्रिज साबुन, या लाइफ बॉय साबुन या लिरिल साबुन, चाय और कॉफ़ी, ये सब जो हुआ प्रतिस्थापक वस्तु हुआ, मतलब एक नहीं मिला तो उसके जगह हम दूसरा का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरी वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। यहाँ दूसरी वस्तु का मतलब हो गया पूरक वस्तु, जैसे गाड़ी और पेट्रोल। यदि पेट्रोल का दाम बढ़ने लगेगा तो गाड़ी का मांग प्रभावित होगा। तो यहाँ हुआ दूसरी वस्तु की कीमत में भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए। फिर है जनसंख्या में परिवर्तन नहीं होना चाहिए और निम्न कोटि की वस्तु नहीं होनी चाहिए। ये इसकी मान्यताएं हैं। अब इसको प्रभावित करने वाले कौन-कौन से तत्व हैं? तो पहला है आय में परिवर्तन। तो जब लोगों की आय बढ़ जाती है तो उसकी क्रय शक्ति बढ़ जाती है और वस्तुओं की मांग बढ़ जाती है। आय के घटने से कम वस्तुओं की मांग होने लगती है। यदि उपभोक्ता का इनकम बढ़ रहा है, ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, तो हम वस्तु की ज़्यादा मात्रा खरीद सकते हैं। मजबूरी है, पैसा नहीं है तो कम कम सामान खरीद रहे हैं, और अगर मेरे पास पैसा है तो हम ज़्यादा सामान खरीद सकते हैं। इसलिए आय में परिवर्तन से क्या होता है, अगर आय बढ़ेगा तो मांग बढ़ेगा, आय कम होगा तो मांग भी कम हो जाएगा। दूसरा है मूल्य में परिवर्तन। तो सामान्यतः कीमत के कम होने पर वस्तुओं की मांग बढ़ती है, मतलब जिस वस्तु का कीमत कम होगा उसका मांग ज़्यादा हो सकता है, और जिस वस्तु की कीमत ज़्यादा होगी उसकी मांग कम हो सकती है। तीसरा है जनसंख्या में परिवर्तन। तो जनसंख्या में बढ़ने पर समस्त वस्तुओं की पहले की तुलना में मांग बढ़ जाती है और जनसंख्या के घट जाने पर मांग कम हो जाती है। जाहिर सा बात है, एक घर में दस बच्चे हैं और दस को स्कूल अगर हम भेज रहे हैं तो उसके लिए किताब, कॉपी, पेन, पेंसिल, ड्रेस सब चीज़ का मांग हमको ज़्यादा करना पड़ेगा। मतलब जहाँ जनसंख्या ज़्यादा होता है वहाँ मांग ज़्यादा होता है, जहाँ जनसंख्या कम होता है वहाँ मांग कम होता है।
चौथा है जलवायु तथा मौसम में परिवर्तन। तो हम लोग देख सकते हैं जब वर्षा का दिन होता है तो छाता, बरसाती ये सब का मांग बढ़ जाता है, और वही अगर ठंडा का दिन है तो स्वेटर, गर्म कपड़े की मांग बढ़ जाती है। फिर है अनुमान में परिवर्तन। जब किसी कारण से भविष्य में किसी वस्तु के ना मिलने का अनुमान होने लगता है तो अधिक कीमत पर भी अधिक मांग होती है। अब है छठा पॉइंट है आय के वितरण में परिवर्तन। आय के वितरण में परिवर्तन का मतलब होता है कि यदि अमीर और गरीब के बीच आय का वितरण असमान है तो क्या होगा, मांग कम होगा। और यदि समान कर दिया जाए, जैसे गरीब लोग के पास पैसा ज़्यादा रहेगा तो वो लोग मांग को ज़्यादा बढ़ाता है, लेकिन अमीर के पास ज़्यादा पैसा होता तो वो लोग मांग नहीं बढ़ाता है, क्योंकि वो लोग का सारा शौक पूरा हुआ रहता है, इसलिए वो लोग मांग कम करता है। फिर है सातवां, आदत, रुचि और फैशन में परिवर्तन। आठवां है विज्ञापन। तो ये सब मांग को प्रभावित करने वाले तत्व हैं। अब है अपवाद या फिर मांग के नियम की सीमाएँ। इसका मतलब है कि कब मांग का नियम आपका काम नहीं करेगा। मतलब मांग का नियम क्या कह रहा है, कह रहा है कि मूल्य अगर बढ़ गया तो मांग घट जाएगा और मूल्य घट गया तो मांग बढ़ जाएगा, यही है मांग का नियम। लेकिन और इसमें मांग वक्र क्या होता है, ऊपर से नीचे दाहिनी ओर गिरती है। लेकिन अपवाद भी है कि इसमें मांग का नियम काम नहीं करे। जैसे मूल्य बढ़ गया तो मांग भी बढ़ जाएगा और मूल्य घट गया तो मांग भी घट जाएगा, और इसमें मांग की रेखा नीचे से ऊपर दाहिनी ओर जाती है, तो इसको हम लोग मांग के नियम के अपवाद कहते हैं। तो कौन-कौन कारण से ये होता है तो हम लोग देखते हैं यहाँ। कुछ विशेष परिस्थितियों में मूल्य के घटने पर मांग भी घटती है तथा मूल्य के बढ़ने पर मांग घटने के बजाय और अधिक बढ़ जाती है। ऐसी अवस्था में मांग की रेखा नीचे से ऊपर दाहिनी ओर बढ़ती है, इसे मांग का अपवाद कहा जाता है। ये हम लोग देख सकते हैं मांग की रेखा क्या होगा, नीचे से ऊपर दाहिनी ओर बढ़ रही है। चित्र में मांग वक्र नीचे से दाहिनी ओर बढ़ता है, इसके निम्न कारण है जब मांग का नियम कार्यशील नहीं हो पाता। पहला है भविष्य में किसी वस्तु के ना मिलने की आशंका। यदि आपको लग जा रहा है कि 10 दिन तक पेट्रोल नहीं मिलेगा तो क्या होगा, अगर पेट्रोल का दाम ज़्यादा भी रहेगा तो भी आप उसको लेके स्टॉक में रख लीजिएगा। या फिर आप अगर घ-, घर बनाना है और देख रहे हैं छड़ का दाम बढ़ा हुआ है और भविष्य में हो सकता है छड़ ना मिले या बहुत दाम उसका बढ़ जाएगा, तो भी आप बढ़ी हुई कीमत पर उसको आप जमा करके रख सकते हैं। फिर है बहुमूल्य तथा सामाजिक सामान वाली वस्तुएँ। जो बहुमूल्य वस्तु है जिससे मेरा सामान में प्रतिष्ठा बढ़ता है, उसका ज़्यादा दाम भी रहेगा तो भी हम उसको खरीदेंगे, उसमें मांग का नियम नहीं काम करता। जैसे हीरा का अंगूठी सबको नहीं खरीद सकता, यदि हमने खरीद लिया तो बोलेगा अरे इसके पास तो हीरा का अंगूठी है, ये तो बहुत रईस आदमी है। तो इस तरह की वस्तुएँ जो होती है वो बहुमूल्य सामाजिक सम्मान वाली वस्तु होती है और इस पर मांग का नियम नहीं काम करता है। फिर है अज्ञानता। कभी-कभी उपभोक्ता क्या होता है, अज्ञानी होता है, समझ ही नहीं सकता कि उसको ठग लिया गया है, ज़्यादा दाम उससे वसूल लिया गया है, तो जिसके कारण भी मांग का नियम काम नहीं कर पाता। फिर है अनिवार्य वस्तुएं, जो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है और उसका अगर ज़्यादा दाम भी रहेगा तो भी हमको उसको लेना ही होगा, तो वैसी स्थिति मांग का नियम नहीं काम करेगा। जैसे एक पेशेंट है, रोगी है, वो मर रहा है, उसको बी पॉजिटिव खून की आवश्यकता है। अब जो डोनर है, जो खून देने वाला है, जो मान लीजिए खून देने का जो चार्ज है सौ रुपया है, वो कहेगा हम पाँच हज़ार लेंगे और वो खून हमको कहीं नहीं मिल रहा है, तो वैसी वस्तु में अगर हमको अपने पेशेंट को ज़िंदा करना है तो उसका खून हमको चाहिए, तो हम उसको पाँच हज़ार दे देंगे। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, उसमें मांग का नियम नहीं काम करेगा। फिर है आदत की वस्तुएँ, माने पियक्कड़ लोग को पीने का आदत लग गया, दारू का दाम बढ़े चाहे घटे उससे कोई फर्क नहीं पड़ना है, पीना है मतलब पीना है, चाहे दाम ज़्यादा रहे चाहे कम रहे, तो ऐसी स्थिति में मांग का नियम नहीं काम करता। और फिर विशेष अवसर, विशेष अवसर में क्या होता है, जैसे शादी ब्याह है, मुंडन छिलन है, तो उसमें आपको खर्चा करना ही होगा। उसमें आपको ये नहीं देखना है कि इसका मूल्य ज़्यादा है या कम है, हमको जो कोई भी हो वो चीज़ को हमको करना है, भोज भंडारा करना ही है, तो विशेष अवसर में भी मांग का नियम काम नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है, मांग की रेखा नीचे दाहिनी ओर क्यों झुकती है, इसके कारण बताएँ, या फिर एक उपभोक्ता की मांग की रेखा के दाहिनी ओर खिसकने के तीन कारणों का उल्लेख करें। तो मूल्य बढ़ने से मांग घटती है और मूल्य घटने से मांग बढ़ती है, इसे मांग का नियम दर्शाता है। मूल्य और मांग में क्या होता है, विपरीत संबंध होने के कारण मांग वक्र ऊपर से नीचे दाहिनी ओर झुकती है। इसे निम्न प्रकार से समझ सकते हैं। मांग की रेखा क्या होता है, ऊपर से नीचे दाहिनी ओर झुकती है, इसके कारण क्या है, तो मूल्य और मांग के बीच विपरीत संबंध। इसको हम लोग गणितीय विधि द्वारा समझ सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं मांग का फॉर्मूला होता है डी बराबर अल्फा प्लस ए पी। अब मान ले कि कीमत में वृद्धि डेल्टा पी हुई है, पी क्या है, आपका मूल्य है, और ये जो डी है वो आपका मांग है, और इसमें अल्फा जो है वो कांस्टेंट है, और जो ए है वो मांग की ढाल को बताता है। यहाँ पर मान लिए मूल्य में वृद्धि हो रही है, कितना वृद्धि हो रही है, तो वृद्धि होगा तो प्लस डेल्टा पी होगा और कमी होगा तो माइनस डेल्टा पी होगा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि मान लें कि कीमत में वृद्धि डेल्टा पी हुई है, अतः मांग में कमी होगी, तो मांग में यह कमी कितना है, डेल्टा डी है। अब यहाँ हम लोग घटाएंगे, ये जो पहला समीकरण है उसी को ले रहे हैं, तो यहाँ मांग है डी और इसमें मांग में कमी हो रही थी इसलिए माइनस डेल्टा डी लिख देंगे।
तो ये हुआ डी माइनस डेल्टा डी। अब अल्फा प्लस ए ब्रैकेट में अब क्या हो, मूल्य में वृद्धि हो रही है, तो मूल्य मेरा कितना है पी, और उसमें वृद्धि कर रहे हैं तो प्लस डेल्टा पी हो जाएगा। तो इस तरह लिखेंगे। तो यही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, डी माइनस डेल्टा डी बराबर अल्फा प्लस ए और पी प्लस डेल्टा पी। ये दूसरा समीकरण होगा। अब समीकरण एक और दो को घटा देंगे। <clears throat> तो घटाएंगे कैसे, ये समीकरण को पहले लिखे डी, फिर माइनस लिखेंगे ये वाला समीकरण को डी माइनस डेल्टा डी। अब चूंकि यहाँ माइनस है और इसको हम घटा रहे हैं तो इसको हम लोग ब्रैकेट में रखेंगे। उसके बाद ये वाला लिखेंगे alpha plus A P minus, अब ये वाला सारा लिख देंगे यहाँ माइनस और ब्रैकेट में इसको लिखेंगे ए प्लस, इसको इससे गुना कर देंगे तो हो जाएगा A P plus A delta P. यहाँ पर क्या होगा, इसको हम लोग गुना करें तो ए पी, फिर ए को डेल्टा पी से गुना करें तो प्लस ए डेल्टा पी हो जाएगा। तो मेरा ये समीकरण बना। तो डी माइनस डेल्टा डी बराबर ये वाला पूरा लिख देंगे, ये वाला पहले लिखेंगे अल्फा प्लस ए पी लिखे, फिर माइनस और ये वाला सारा उतार देंगे, लेकिन इसको हम लोग क्या करेंगे ब्रैकेट में रखेंगे। तो ये सारा उतार दिए, अल्फा का अल्फा, ए को पी से गुना करिए तो plus A P, plus A को ए डेल्टा पी से गुना कर दिए तो ए डेल्टा पी हो गया। अब यहाँ पर ब्रैकेट खोल देंगे, डी का डी लिखे, माइनस को माइन, ये ब्रैकेट खोलेंगे तो साइन बदल जाएगा, तो ये है डी, ये माइनस डी हो गया और minus minus plus delta D हो गया, बराबर अल्फा प्लस ए पी लिखे और यहाँ माइनस है, ब्रैकेट बंद है। अब यहाँ ब्रैकेट हटाएंगे तो सब साइन जो प्लस है ब्रैकेट के अंदर वो सारा बदल जाएगा, तो प्लस का माइनस हो गया, ये प्लस का भी माइनस हो गया। अब हम लोग देख सकते हैं कि ये डी से ये डी कट गया, ये अल्फा से ये अल्फा कट गया और ये ए पी से ये ए पी कट गया, तो मेरा क्या बचा, डेल्टा डी बराबर माइनस ए डेल्टा पी बचा। अब हम लोग को ढाल जानने के लिए क्या करना होगा, इसका ड्राइविटीज निकालना होगा। तो इसका ड्राइविटीज क्या होगा, ढाल ज्ञात करने के लिए डी डेल्टा डी बटा डी डेल्टा पी बराबर माइनस ए बचेगा, क्योंकि यहाँ डेल्टा पी जो है उसका ड्राइविटीज वन होगा, तो माइनस ए वन से गुना होगा तो ए होगा। अब ड्राइविटीज बहुत विस्तार का चीज़ है, उसको कभी और बता देंगे। तो यहाँ पर ए जो था वो मांग की ढाल था और ये क्या हुआ, माइनस ए आया, माइनस मतलब ऋणात्मक, इसलिए मांग की रेखा का ढाल क्या होता है, ऋणात्मक होता है। अब ऋणात्मक होने के क्या-क्या कारण है, तो पहला है सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम। तो वस्तु की सीमांत उपयोगिता मतलब एम यू मार्जिनल यूटिलिटी के ही आधार पर कोई व्यक्ति किसी वस्तु की कीमत देना चाहता है। यदि एम यू पर अधिक कीमत तथा मांग, जबकि कम एम यू पर कम कीमत तथा मांग होती है। चूँकि एम यू रेखा ऊपर से नीचे झुकी रहती है, इसलिए मांग की रेखा भी ऊपर से नीचे दाहिनी ओर झुकती है। मतलब इस तरह होता है एम यू का रेखा और ये है कीमत। मान लीजिए यदि कीमत कम और सीमांत उपयोगिता ज़्यादा हो रहा तो वस्तु की मात्रा बढ़ाएगा, और यदि कीमत ज़्यादा है और सीमांत उपयोगिता कम है तो वहाँ वस्तु की मात्रा का क्रय घटाएगा। तो मांग का नियम भी क्या करता है, इसी पर काम करता है। दूसरा है आय प्रभाव। एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने के फलस्वरूप खरीदार की वास्तविक आय में परिवर्तन होने के कारण वस्तु की मांगी गई मात्रा में होने वाले परिवर्तन को आय प्रभाव कहा जाता है। यहाँ पर इस तरह आय गलत लिखा गया है, आय प्रभाव कहा जाता है। तीसरा है <clears throat> अगर कीमत अधिक हो जाती है तो उपभोक्ता की उस वस्तु के रूप में वास्तविक आय घट जाती है, इससे मांग घट जाती है। तीसरा है सम सीमांत उपयोगिता नियम, तो मतलब प्रत्येक वस्तु की मात्रा अधिक खरीदने से उसकी सीमांत उपयोगिता कम हो जाती है। मतलब कोई भी वस्तु का यदि हम लगातार उपभोग करेंगे तो उससे मिलने वाली उपयोगिता क्या होगी, मेरे लिए कम होने लगे। जैसे हमको भूख लगा हुआ है, रोटी, पहला रोटी खाएंगे तो ज़्यादा उपयोगिता मिलेगा, दूसरा खाएंगे तो पहला से कम उपयोगिता मिलेगा। फिर पेट भर जाएगा चार रोटी खाने के बाद तो हमको फिर रोटी से उपयोगिता नहीं मिलेगा। इसीलिए प्रत्येक वस्तु की मात्रा अधिक खरीदने या उसका उपभोग करने से उसका क्या होता है, सीमांत उपयोगिता कम हो जाती है। इसलिए उपभोक्ता उस वस्तु की अधिक मात्रा तभी खरीदेगा जब उस वस्तु की कीमत कम होकर सीमांत उपयोगिता के बराबर हो जाएगी। इससे स्पष्ट होता है कि कीमत कम होने पर वस्तु की अधिक मात्रा खरीदी जाएगी तथा कीमत बढ़ने पर कम मात्रा खरीदी जाएगी। चौथा है उपभोक्ता की संख्या में परिवर्तन। प्रोफेसर मेयर्स ने इस तथ्य को स्पष्ट किया है, जब किसी वस्तु के मूल्य में कमी होती है तो उसके क्रेताओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है, अतः वस्तु की बाजार मांग बढ़ जाती है। इसके विपरीत जब किसी वस्तु का मूल्य बढ़ जाता है तो बहुत से क्रेता जिनकी आय कम होती है इस वस्तु का क्रय बंद कर देते, अतः वस्तु की मांग घट जाती है। तो ये है कुछ कारण जिससे मांग वक्र ऊपर से नीचे दाहिनी ओर गिरती है, इसके कारण है। आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आगे के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। अर्थशास्त्र के बच्चों तक यह वीडियो जरूर शेयर करें। हैं मिलते हैं फिर इसी तरह के वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, बाय बाय।